तरीके से बीजेपी ने कांग्रेस पर पलटवार किया है। इस बीच बड़ी खबर, narada case में सीबीआई ने मांग की है कि केस को ट्रांसफर किया जाए। तो बड़ी खबर इस वक्त की हम आपको बता रहे हैं। और ममता को सीबीआई ने पक्ष भी बनाया है, तो ममता पर धमकी देने का आरोप है और इस बीच अब केस को ट्रांसफर करने की मांग उठी है। मलय घटक को भी इस मामले में पक्ष बनाया गया है। तो बंगाल के कानून मंत्री है मलय, अब उनको इस मामले में पक्ष बनाया गया है। तो narada case में सीबीआई ने यह मांग की है कि केस को ट्रांसफर किया जाए और ममता पर धमकी का भी आरोप है। सीबीआई की कोर्ट में याचिका दी गई है, तो इस याचिका के जरिए अब केस को ट्रांसफर करने की मांग की गई है। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, सीबीआई ने केस को ट्रांसफर करने की मांग की है narada case, और ममता पर धमकी का आरोप लगाया है मलय घटक, जो कि बंगाल के कानून मंत्री हैं, उनको भी इस मामले में पक्ष बनाया गया है। आशिका सिंह हमारी सहयोगी फोन लाइन पर मौजूद हैं। आशिका, और क्या जानकारी मिल रही है?
देखिए, ये जो इसके पहले भी दलील सीबीआई की तरफ से पिछले दिन भी दी गई थी कि ये जो मामला है इसको ट्रांसफर स्टेट से बाहर करना चाहिए, और आज विशेष तौर पर ये पिटिशन दायर की गई है सीबीआई की तरफ से, जिसमें ये कहा गया है कि जिस दिन जो चार नेता है उनको गिरफ्तार किया गया, मुख्यमंत्री ममता बनर्जी खुद सीबीआई के दफ्तर पहुंच गई और जो कानून मंत्री हैं मलय घटक वो कोर्ट पहुंच गए। कई नेता इसके अलावा जैसे कल्याण बनर्जी ये भी पहुंचे थे सीबीआई के दफ्तर। तो इस मामले में अब की धमकाया गया सीबीआई को, पत्थरबाजी हुई, जो कानून व्यवस्था को लेकर के सवाल उठे उस दिन निजाम पैलेस जहां सीबीआई का ये मुख्यालय है वहां पर गेट पर टीएमसी के कार्यकर्ता मौजूद थे, पत्थरबाजी भी हुई थी। तो इन सभी घटनाओं का उल्लेख करते हुए ये पिटिशन दायर की है जिसमें ममता बनर्जी और जो कानून मंत्री हैं उनको भी पार्टी बनाया गया है सीबीआई की तरफ से।
तो बिल्कुल अब आशिका, जो सीबीआई ने याचिका दी है कोर्ट में, केस ट्रांसफर करने की मांग की गई है, कब इस पर सुनवाई होगी?
आज इस पर सुनवाई होनी है, सुबह ग्यारह बजे का समय यूं तो तय था, लेकिन अब क्योंकि ये जो सुनवाई है इसे टाल दिया गया है तो संभव है कि दोपहर को किसी भी समय ये सुनवाई होगी। और जो एक्टिंग चीफ जस्टिस है राजेश बिंदल वो खुद जो है इस केस को सुनेंगे और उसके बाद ये जो चार नेता हैं इनको जेल मिलेगी या बेल मिलेगी, ये मामला क्या ट्रांसफर होगा, ये तय होगा।
तो आशिका हमारी सहयोगी जानकारी दे रही थी कि आज ही इस मामले में सुनवाई होनी है, क्योंकि जो सीबीआई की तरफ से याचिका दी गई है, पहले सुबह ग्यारह बजे सुनवाई होनी थी, लेकिन अब सुनवाई होगी कि क्या केस ट्रांसफर होता है या नहीं होता है। तो सीबीआई ने कोर्ट में याचिका दी है narada case, जो कि स्टिंग केस है, और इसको लेकर के पश्चिम बंगाल की सियासत में भूचाल आया हुआ है।